सावित्री ऑफिशियल ने किया पैसों के लिए बारह साल बड़े आदमी से विवाह। हेलो गाइस, नमस्ते, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Madhulika uprbl। मैं हूं मधुलिका। तो गाइस आज कोई ब्लॉग नहीं है, आज एक प्रॉपर वीडियो है। वैसे तो आपने थंबनेल ही देखा है मेरा आज का ब्लॉग क्या है। तो हाँ गाइस, आज मैं बात करने वाली हूँ Savitri Kumari official की, जो सनातन सनातन की बहन है, उसके बारे में बात करने वाली हूँ। तो जैसे कि आपको मालूम है, थोड़े दिन पिछले दिन ले चलते हैं, आज से पंद्रह दिन पहले उसकी शादी हुई है। उनकी शादी मंदिर में हुई। मंदिर में शादी होने के बाद फिर एट होम हुआ है, जिसको रिसेप्शन कहते हैं उनके घर में। फिर उसके बाद वो ससुराल चली गई है। तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि वो पैसों के लिए अपनी से डबल एज के लोग, मतलब डबल एज के आदमी के साथ शादी की। उनकी, उन्होंने अपनी वीडियो में खुद बताया है कि उनके हस्बैंड की जो एज है वो उनसे बारह साल ज्यादा है। बारह साल, कितने? बारह साल ज्यादा है। अच्छा ठीक है, उनकी जो भी एज हो उनसे उनके हस्बैंड की बारह साल एज ज्यादा है। मगर कहते हैं ना, एक कहावत कही गई है कि जब प्यार करे कोई, जब प्यार करे कोई तब देखे केवल तन मन। यहाँ पे गलत कहा गया है कि सावित्री ने पैसों के लिए बड़े आदमी से अपने बड़े एज से शादी की है। उन्होंने साफ साफ बताया ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि सावित्री खुद इतना पैसा कमाती है। उसकी, उसने कल एक वीडियो डाला था, उसमें उसने बताया है कि मैं, मेरी यूट्यूब की इनकम वन मंथ की आई है, यानी अट्ठाईस दिन की जो पेमेंट है, जिससे मैं एक अच्छी सी अच्छी स्कूटी ले सकती हूँ। तो आज, आज की डेट में जो भी स्कूटी आती है लगभग एक लाख के ऊपर की आती है। तो आप जब सोच लो, वो जब इतना खुद कमाती है तो वो पैसों के लिए अपने से ज्यादा एज की शादी कैसे करेंगे? आप लोग ऐसे ऐसे कमेंट करते हो, प्लीज कमेंट करने के पहले सोचा करो कि सामने वाले को कैसा लग रहा होगा, उसकी सोच। आप लोग कुछ भी बोलते रहते हो, कुछ भी बोलना। अच्छा, ये वीडियो मैं क्यों बना रही हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों के कमेंट आएंगे कि आपने ये वीडियो क्यों बनाया। जैसे कि कल ही मैंने उनका एक वीडियो देखा, उसमें बहुत सारे कमेंट थे कि आपने इतने एज, एज के लड़के से शादी क्यों किया, आपने पैसों के लिए शादी किया, आपने ऐसे किया वगैरह वगैरह। मगर ऐसा कुछ नहीं, उनकी सारी वीडियो देखो जाके, ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि जो लड़की महीने का लाख डेढ़ लाख कमाती हो, वो बताओ किसी बड़े आदमी से शादी करेगी सिर्फ पैसों के लिए?
गलत, मैं इस बात को कतई नहीं मानती हूँ। आप लोग मानते हैं कि नहीं, प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो सावित्री की शादी जो हुई है वो उनके भाई से पहले उनकी शादी तय हुई थी, मगर उनके भाई ने मनपसंद शादी की, जिसकी वजह से उनकी शादी कुछ दिन बाद हुई है। क्योंकि सावित्री कहती थी कि पहले मेरे भाई की शादी हो, क्योंकि उसकी माँ नहीं है, पहले मेरे भाई की शादी हो, उसके बाद मेरी शादी होगी तो घर कोई संभालने वाला होगा। तो सनातन जो है उसका छोटा भाई है और सावित्री बड़ी है, तो इसके लिए उसने अपनी शादी बाद में की। अब यहाँ पे आप लोगों के डाउट मतलब डाउट क्लियर हो गए होंगे कि जो आप लोग बोलते हो कि सावित्री ने अपने से ज्यादा एज की शादी की, अपने से ज्यादा एज की सिर्फ पैसों के लिए, तो गलत, ये गलत बात है। उसने पैसों के लिए नहीं शादी की, क्योंकि वो खुद ही इतना कमाती है तो कहाँ से इतना पैसों की। हाँ, इस समय सावित्री जी की तबीयत थोड़ा खराब है, क्योंकि वो लोग नए घर के बारे में सोच रहे हैं, नया घर लेने वाले हैं। I hope Savitri जी बहुत जल्दी नया घर भी ले लेंगी। और जैसे कि हम लोगों ने उनकी वीडियो भी देखी, उन्होंने बहुत संघर्ष किया। कहते हैं ना, सोना जब आग में तपता है तभी वो निखर, जितना तपेगा तभी वो निखरेगा। तो उसने बहुत मेहनत की, वो और उनके भाई ने बहुत ज़्यादा मेहनत की, तब आज जाके यहाँ पे पहुँचे हैं। और सावित्री जी की आज तबीयत खराब थी, सावित्री की आज तबीयत खराब थी, तो आज उनके हस्बैंड ने उनके लिए पकवान बनाए। और हस्बैंड वाइफ में कितना प्यार है, एज का नहीं, यहाँ पे एज जो भी हो, एज का बाउंडेशन नहीं, यहाँ पे दिल मिलने चाहिए। आप आपकी ही शादी किसी हम एज के साथ हो जाए, मगर वो आपको ना माने, आपको प्यार ना करे, आपको वो इज्जत ना करे, तो बताओ ये कैसे? वो सब कुछ जानबूझ के की है ना, वो अपने मन का की है, तो फिर आप लोग ऐसे क्यों बोल रहे हो, क्यों किसी के दिल को ऐसे ठेस पहुंचा रहे हो? तो गाइस आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट जरूर करना, और ऐसे लोगों को तो बिल्कुल नहीं सपोर्ट करना जो एकदम गलत कुछ ना कुछ बोलते रहते। और सावित्री जी ने मकान देखा, मकान जो भी देखा मकान बहुत ही अच्छा था, और सावित्री जी बहुत जल्दी उस मकान में शिफ्ट होने वाली हैं। और शायद सावित्री जी गुड न्यूज़ लेके आई हैं, हो सकता है गुड गुड न्यूज़ हो, वो माँ बनने वाली है शायद। मैंने एक वीडियो में देखा था, वो वीडियो किसकी है ये तो मुझे नहीं मालूम, मैंने एक वीडियो में देखा था कि सावित्री जी माँ बनने वाली हैं और इसीलिए उनकी तबीयत खराब है। अब कहाँ तक ये सच है कहाँ झूठ है ये तो मुझे नहीं मालूम गाइस। तो I hope guys सारी बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब सावित्री की वीडियो मतलब वेट करें, देखें हम लोग कि सावित्री सच में माँ बनने वाली या फिर कोई किसी ने झूठी अफवाह फैलाई है कि वो माँ बनने वाली, क्योंकि इस टाइम पे सावित्री जी की तबीयत खराब है, उनको फीवर था, उनको अपने मायके की याद आ रही थी, रोना। देखो एक हर कोई लड़की होती जब अपने ससुराल जाती तो उसको अपने मायके की याद बहुत आती, क्योंकि मायका मायका होता है, ससुराल ससुराल होता है। तो इसीलिए सावित्री को भी उनको मायके की याद बहुत आ रही थी। उनके हस्बैंड उनको खुश करने के लिए खुद खाना बना के खिलाए, उनके लिए सब कुछ किए। तो ऐसे हस्बैंड सबको मिलना चाहिए। तो गाइस इस ब्लॉग को यानी इस वीडियो को यहीं करते हैं एंड, और कल मिलते हैं एक अच्छे से वीडियो के साथ। और हाँ गाइस, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें, जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूं उसका लिंक आप तक जरूर पहुंचे। तो चलिए गाइस मिलते हैं कल एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। Bye bye, tata, see you, bye bye.